मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाओँ चिवबाबा मुरली में समझाओ तूले जीवन में हो जाओँ शिवबाबा मुर्नी में समझाओ ओम शान्ती आज की तारिक है 13.1.2023 की सातार मुले बाबा के महवाक्या मीठे बच्चे यहां तुम्हें सुख दुख मान पमान सब सहन करना है पुरानी दुनिया के सुखों से बुद्धी हटा देनी है अपनी मत पर नहीं चलना है देपताई जनम से भी यह जनम बहुत अच्चा है कैसे उत्तर इस जनम में तुम बच्चे शीब बाबा के भंडारे से खाते हो यहां तुम अत्था कमाई करते हो तुमने बाब की शरन ली है इस जनम में ही तुम AN OORU पर लोक सुखी करते हो सुदामा मिसल दो मुठी दे एक्की जरम की बास शाही लेते हो गीत चाहे पास हो चाहे दूर हो चाहे पास हो चाहे दूर हो मेरे चपनों की तुम तस्वीर हो चाहे पास हो चाहे दूर हो मेरे जीवन की तुम तकदीर हो चाहे पास हो चाहे दूर हो मेरे चपनों की तुम तकदीर हो ओम शान्ति गीत का कितना अच्छा अर्थ है बाप बैट बच्चों को समझाते हैं चाहे हम इस तन से नज्दीक हैं वहां दूर हैं क्योंकि समुक योग की शिक्षा दे रहे हैं परेणा से तो नहीं देंगे ना चाहे मैं नज्दीक हूँ चाहे दूर हूँ या तो मुझे ही करना है भगवान के पास जाने के लिए ही तो भक्ती करते हैं बाप बैट समझाते हैं कि हे जीव की आतमाई इस शरीर में निवास करने वाली आतमाई आतमाउं से परमपिता प्रमातमा बैट बात करते हैं प्रमातमा को आतमाउं से मिनना है जरूर इसलिए जीव आतमे भगवान को याद करते हैं क्योंकि दुखी हैं सत्युग में तो कोई याद नहीं करते अभी तुम बच्चे जानते हो हम बहुत पुराने भगत हैं जब से हमको माया ने पकड़ा है तब से भगवान की शिव की याद शुरू हुई है क्योंकि शिव बाबा ने हमको स्वरक का मालिक बनाया था तो उनका यादगार बना कर भक्ती करते हैं अब तुम जानते हो बाब समुक आए हैं लेने के लिए क्योंकि अब बाब के पास जाना है जब तक यहाँ है तब तक पुराने शरीर को पुरानी दुनिया को बुद्धी से भूलना है और योग में रहना है तो इस योग अगनी से पाप भसम होंगे इसमें मेहनत लगती ह पदवी तो जबर दस है बिशप का मालिक बनना है मनुश्य कहते हैं कि बिशप का मालिक तो शिप बाबा है प्रंतु नहीं बिशप का मालिक मनुश्य ही बनते हैं बाप वैठ बच्चों को बिशप का मालिक बनाते हैं कहते हैं तुम ही बिशप के मालिक ते फिर चुरासी जर्म लेते लेते अब कोड़ी के भी मालिक नहीं रहे हो पहला नमबर जर्म और अभी का अंतिम जर्म देखो कितना रात दिन का फर्क है कोई को भी याद नहीं आ सकता जब तक बाप आकर शक्षतकार ना कराई ग्यान बुद्दी से भी शक्षतकार होता है जो स्यानी बच्चे हैं निते बाप को याद करते हैं उनों को बहुत मज़ा आएगा यहां तुम सब नहीं बाते सुनते हो मनुश्य तो कुछ नहीं जानते हैं वह तो गोपोड़े लगाते रहते और दर दर धके खाते रहते हैं तुमको तो भटकने से छुडाया जाता है बाप कहते हैं तुम आत्मा हो मुझे बाप को याद करते रहो बुद्धी में यही विचार रहे कि हम आत्मा को बाबा के पास जाना है यह सुरिष्टी जैसे हमारे लिए है नहीं यह पुरानी सुरिष्टी तो खतम हो जाएगी फिर हम स्वर्ग में आकर नए महल बनाएंगे दिन रात बुद्धी में यह चलना चाहिए बाप अपना अनुभब सुनाते हैं रात को सोता हूं तो यही खायलाद चलते हैं यह नाटक अपूरा होता है यह पुराना चोला छोड़ना है हाँ विकर्मों का बोजा बहुत है इसलिए निरंतर बाबा को याद करना है अपनी अवस्था को दर्पन में देखना है हमारी बुद्धी सबसे हटी हुई है धंदे आदी में रहते हुए भी बुद्धी से काम ले सकते हूँ बाबा के उपर कितना ओना है कितने ढेर बच्चे हैं उनों का खायाल रखना पड़ता है बच्चों को पना यादि शर्न देनी हैं दुख्य तो बहुत है ना हगामे में कि यह समय बहुत खराब है, तो बच्चों को शर्म देने के लिए यह मकान बन रहे हैं, यहां तो सब अपने बच्चे ही रहते हैं, कोई डर नहीं और फिर योगवल भी रहता है, बच्चों ने शक्षतकार भी किया है, जो बाप को अच्छे रितियाद करते हैं, तो बाप उनो की रक्षा भी करता है, दुश्मन को भेंकर रूप दिखा कर भगा देते हैं, तुमको जब तक शरीर है, तब तक योग में रहना है, नहीं तो सजाएं खानी पड़ेगी, बड़े आदमी का बच्चा सजा खाता है तो उनका काद नीचे हो जाता है, तुमको भी काद नीच करना पड़ेगा, बच्चों के लिए तो और कड़ी सा जाए हैं, कोई ऐसे भी हैं जो कहते अभी तो माया का सुक लेले में जो होगा सो देखा जाएगा, बहुतों को इस परानी दुनिया के सुक मीठे लगते हैं, यहां तो सुक दुकमान अपमान सब सहन करना पड़ता है उच प्राप्ती अगर चाहते हो तो फालो करना चाहिए, माव आपके फरमान पर चलना चाहिए, अपनी मत माना, रावन की मत सो तो तकदीर को लकी लगाने की ही निकलेगी, बाप से पूछेंगे तो बाबा जट कहेंगे, यह आसूरी मत है, शिरिमत नहीं है, कदम कदम पर शिरिमत चाहिए, देखना है कहां, उल्टा काम कर बाप की निंदा तो नहीं कराते, देवी देपता तब बनेंगे, जब ऐस लक्षन होंगे, ऐसे नहीं, वहां आटोमेटकली लक्षन आ जाएंगे, यहां बहुत मीठी चलन चाहिए, अगर समझो शिप बाबा ने नहीं, ब्रह्मा ने कहा, तो भी रेस्पांसिवल यह रहेगा ना, अगर कुछ नुपसान भी हुआ, तो हर्जा नहीं, यह ड्रामा म था, तो तुमारे पर कोई दोश नहीं, अवस्था बहुत अच्छी चाहिए, भल तुम यहां बैटे हो, बुद्धी में यही रहे कि हम, रमंड के मालिक, वहां के रहने वाले हैं, इस रिती, घर में रहते, धंता करते, उपराम होते जाएंगे, जैसे सन्यासी, घरस्त से, उपराम हो जाते हैं, तुम तो सारी पुरानी दुनिया से उपराम होते हो, उस हठ योग सन्यास और इस सन्यास में, रात दिन का फरक है, यह राज योग बाप सिखलाते हैं, सन्यासी सिखलाना सके, क्योंकि मुक्ती जीवन, मुक्ती दाता है ही एक, सभी की मुक्ती अब हो सादू लोग सादना करते हैं कि हम बापिस जाए यहां दुकी हैं कोई फिर कहते हैं हम जोती जोत में समाई अनेक मत हैं बाबा ने समझाया है कि कोई कोई बच्चे हैं जिनों को पुराने संबंदी भी याद आते हैं उस दुनिया के सुखों के आश होई और यह मरा फिर उसका पैर यहां ठेहर ना सके माया बहुत लालच देती है एक कहाबत है भगवान को याद करो नहीं तो बाज आ जाएगा यह माया भी बाज मिसल बार करती है अब जब की बाप आए है तो अभी भी पुर्शाद कर उच्पद नहीं पाया तो कलब कलपांतर भी नहीं पाएंगे यहां बाप के पास तो तुमको कोई दुख नहीं है तो पराने दुख की दुनिया को भूलना चाहिए ना सारे दिन का कोता मैं देखना चाहिए कितना समय बाप को याद किया किसको जिये दान दिया बाप ने तुमको भी जी दान दिया है ना सत्यूक तुत तरेता तक तुम अमर रहते हो यहां कोई मरता है तो कितना रोते पीटते हैं सवर्ग में दुख का नाम नहीं समझेंगे पूरानी खाल छोड नहीं लेते हैं यह मिसाल भी तुम से लगता है, और को यह मिसाल दे नहीं सकते, वह थोड़ी पुरानी खाल को भूलते हैं, वह तो पैसे इकठे करते रहते, यहां तुम जो बाप को देते हो, तो बाप खुद थोड़ी खाते, वह अपने पास रखते हैं, उन से बच्चों की ही परवरिश क करते हैं, इसलिए यह सच्चा सच्चा शिप बाबा का भंडारा है, इस भंडारे से खाने वाले यहां भी सुखी तो जनम जनमातर सुखी रहते हैं, तुम्हारा यह जनम बहुत दुरुलब है, देपताई जनम से भी तुम यहां सुखी हो, क्योंकि बाप की शर्र में हो, यहां से ही तुम अत्था कमाई करते हो, जो फिर जनम जनमातर भोगेंगे, सुदा में को भी दो मुठी के बदले, 21 जनमों के लिए महल मिल गए, यह लोग भी सुखी तो परलोग भी सुखी, यह नि सुहेला, जनम जनमातर के लिए, इसलिए यह जनम बहुत अच्छा है, हम स्वर्ग में चले, प्रंतु अभी तो बहुत खजाना, बाप से लेना है, अभी राज़ानी कहां बनी है, फिर जल्दी बिनाश कैसे कराएंगे, बच्चे अभी लाए कहां बने हैं, अभी तो बाप पढ़ाने के लिए आते रहते हैं, बाबा की सर्विस तो अपरम अप है, जितना उंच हूँ, सर्विस भी उतनी उंच करता हूँ, तब तो मेरी यादगार है, उंच ते उंच बाबा की गदी है, जो जितना परशाद करते हैं, वे अपना भाग्या बनाते हैं, यह है अभी नाशी ग्यान रतनों की कमाई, जो वहां अथा धन बन जाता है, तो बच्चों को पुर्शाद बहुत अच्छा करना है, बाब को यहां भी याद करो, तो वहां भी याद करो, सीड़ी तो है ना, दिल दरपर में देखना है, मैं कितना बाब का सपूत बच्चा हूँ, अंदो को रास्ता बताता हूँ, अपने से बाते करने में खुशी होती है जैसे बाबा अनुभा बताते हैं, सोता हूँ तो भी बते करता हूँ, बाबा आपकी तो कमाल है, भक्ती मारग में भी, फिर हमको भूल ही जाएंगे, इतना बरसा आप से पाते हैं, फिर सत्योग में यह भूल जाएंगे, फिर भक्ती मारग में आपका यादगार बनाएंगे प्रन्तु आपका आक्यूपेशन बिल्कुल भूल जाते हैं जैसे बुद्दु अग्यानी बन जाते हैं अब वाप ने कितना ग्यानी बनाया है रात दिन का परक है इश्वर सरभ्यापी है यह कोई ग्यान थोड़ी है ग्यान तो स्रिष्टी चक्र का चाहिए अब हम 84 का चक्र पूरा कर बापिस जाते हैं फिर हमको जीवन मुक्ती में आना है ड्रामा से बाहर थोड़ी ही निकल सकते हैं हम हैं ही जीवन मुक्ती के राही अच्छा मीठे मीठे सिकला दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाप दादा को शर्दा बरी प्रे बरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी मीठी मुर्ली के लिए रत्री कलास 16-12-1988 किसको बाबा बच्ची कहते हैं किसको माईया कहते हैं जरूर कुछ फरक होगा कोई की सर्विस से खश्वू आती है कोई तो जैसे अक के पूल है यह तो बाप ने समझाया है तुम जैसे हमारे साथ आए हो उपर से बाप भी आए है बिशब को पावर बनाने तुम्हारा भी यह कर्तब्य है वहां से जो पहले आते हैं वह है पवित्तर नए आते हैं वह जरूर खशबू देते होंगे बगीचे से भी भेड करते हैं जैसी सर्विस बैसा खशबू दर फूल विवे कहता है शिब बाबा का बच्चा कहलाया और हकदार बना तो वह खशबू आनी चाहिए हकदार है तब तो सभी को नमस्ते करते हैं तुम बिशब के मालिक बेशक रहते हो परन्तु पढ़ाई में परक तो बहुत रहता है यह होना भी है जरूर बच्चों को निश्चे हो जाता है यह बाबा है और चक्कर भी बुद्धी में है तो बाप कहते हैं और जासी क्यों बताएं बाप विगर सबदशन चक्करदारी कोई बना न सके बनते हैं इशारे से जो कलब पहले बने हैं व पवित्रता के उपर कितने अत्यचार होते हैं जिस दवारा बाप गीता सुनाते हैं उनको कितनी गालियां देते हैं शिप बाबा को भी गाली देते हैं कच मच अफ्तार कहना भी तो गाली है ना जाने के कारण बाप पर तुम्हारे पर कितने कलंग लगाते हैं बच्चे कितन माथा मारते हैं पढ़ाई से कोई तो बहुत साहु कार हो जाते हैं चितना कमाते हैं एक एक आपरेशन के दो हजार चार हजार मिल जाते हैं कोई तो कुटम की पालना भी नहीं कर सकते फिकर है ना कोई जर्म जर्मांतर बाश्चाही लेते हैं कोई जर्म जर्मांतर के लिए ग बनाते हैं अभी तुम सभी बात में कहेंगे ड्रामा है सभी का पाठ है जो पाठ हुआ सो ड्रामा होता वही है जो ड्रामा में है ड्रामा अनसार जो कुछ होता है ठीक है तुम कितना भी समझाओ समझते ही नहीं है इसमें मैनर्स भी अच्छे चाहिए हर एक अपने अंदर मे देखे, कोई खामी तो नहीं है, माया बहुत कड़ी है, उनको कैसे भी निकालना है, सभी खामिया निकालनी है, बाब कहते हैं, बांदेलिया, सभी से जास्ती याद में रहती हैं, वही इच्छा पदपाती हैं, जितना जास्ती मार्क खाती हैं, उतना जास्ती याद में रहती हाई शी बाबा निकले का ग्यान से शी बाबा को याद करते हैं उनों का चाट अच्छा रहता है ऐसे जो मार खाकर आते हैं वे सर्विस में भी अच्छे लग जाते हैं अपना जीवन उच बनाने लिए अच्छी सर्विस करते हैं सर्विस ना करे तो दिल खाती है दिल टपकत ही है हम जामें सर्विस पर बल समझते हैं सेंटर्स छोड़ कर जाना पड़ता है प्रन्तु पर दर्शनी में सर्विस बहुत है तो सेंटर के भी परवा न कर ये भागना चाहिए जतना हम दान करेंगे उतना बल भी भरता रहेगा दान भी जरूर करना है न यह है अबिनाशी ग्यान रतन जिनके पांस होंगे वही दान करेंगे बच्चों को अब सारी स्रिष्टी के आदी मद्दे अंत का ग्यान याद आ जाना चाहिए सारा चक्कर फिरना चाहिए बाप भी इस स्रिष्टी के आदी मद्दे अंत को जानने वाला है जरूर ग्यान का साधर है स्रिष्ट के चक्कर को जाने वाला है, यह दुनिया के लिए बिलकुल नया ग्यान है, जो कब पुराना बनता ही नहीं है, वन्डरफुल नालज है ना, जो बाप ही बताते हैं, कोई कितना भी सादू महात्मा हो, सीड़ी चड़कर उपर तो जाता ही नहीं, सिवाए बाप के मनुश्य ग ही दे सकते हैं, दिन परती दिन, ब्रिदी होनी ही है, बावा ने कहा था, परवात फेरी में यह लक्ष्मी नारायन का चित्तर, सीड़ी ट्रांसलाइट का भी होना चाहिए, बिजली की ऐसी कोई चीज हो, जिस से चमक आती रहे, सलोगन भी बोलते जाओ, राज-योव, परम पिता परमातमा ही सिखा रहे हैं, भागी रत दवारा, और कोई भी यह राज-योग सिखला नहीं सकते, ऐसा ऐसा आवाज बहुत सुनेंगे, अच्छा, मीठे मीठे बच्चों को गुड नाइट, धारना के लिए मुखे सार, नमबर एक, यह नाटक, अब पूरा हो रहा है, इसलिए इस पुराने दुनिया से उपराम रहना है, शिरिमत पर अपनी तकदीर उच बनानी है, कभी कोई उल्टा करम नहीं करना है, नमबर दो, अबिनाशी ग्यान रतनों की कमाई करनी और करानी है, एक बाप की याद में रह सपूत बच्चा बन, अनेकों को रास्ता बत दाना है, वर्दान, त्याग और तपस्या के वाता बरंदवारा बिगन बिनाशक बनने वाले सच्चे सेवाधारी भाब, जैसे भाप का सबसे बड़े से बड़ा टाइटल है, वर्ल्ड सर्वेंट, वैसे बच्चे भी वर्ल्ड सर्वेंट अर्थात सेवाधारी हैं, सेव आता ही है सेवाधारी देने वाले होते हैं लेने वाले नहीं इसलिए सदा निर्विगन रहते हैं तो सेवाधारी समझ कर त्याग और तपस्या का वातावरन बनाने से सदा विगन बिनाशक रहेंगे किसी भी प्रस्थिती का सामना करने का सादन है सबस्थिती की शक्ती